नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। विद्वता के समंदर में डूब करके आरक्षण पे बहुत सारी जायज बातें कही गई और लिखी गई हैं, मगर फिर भी चौक चौराहों पर, स्कूल कॉलेजों में वही पुराना सवाल खड़ा हो जाता है कि क्या आरक्षण सामाजिक आधार पर होना चाहिए या आर्थिक आधार पर, और यहीं पे राजनीति खेल करती है। साल 2019 में आर्थिक वर्ग को, जो कमजोर आर्थिक वर्ग है, उसके लिए केंद्र सरकार ने आरक्षण देने का फैसला किया और इसी पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। तो इन्हीं सारी विषयों पर बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं पत्रकार और हमारी सहयोगी प्रज्ञा सिंह, जो समाज, अर्थव्यवस्था और राजनीति इनके गठजोड़ से जो उत्पन्न चीजें होती हैं उन पर पारखी नजर रखती हैं। तो आपसे पहला सवाल यही होगा कि 2019 के पहले भारत का राजनीतिक माहौल कैसा था और उस समय ऐसा क्या घट रहा था कि आरक्षण जो लिखा गया है संविधान में कि सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ेपन के आधार पर देना चाहिए, वो अचानक से बदल गया और आर्थिक आधार पर आ गया?
जी, अचानक से ही बदला अजय। अजय एक्चुअली हमको थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। 1992 में सुप्रीम कोर्ट का एक रूलिंग आया था उसी साल। माहौल तब था, मंडल आयोग की रिपोर्ट का इम्प्लीमेंटेशन हुआ था, ओबीसी यानी कि पिछड़े तबके को रिजर्वेशन दिया गया था और इस पर बहुत बड़ा आंदोलन चला था। तो उस समय सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी की रूलिंग में कहा था कि जो 27 परसेंट के करीब जो रिजर्वेशन ओबीसी को यानी कि बैकवर्ड सेक्शन को दिया जाएगा, बैकवर्ड क्लासेस कहते हैं जिसे हमें, उनको दिया जाएगा, वो ठीक है, वो दिया जाएगा। लेकिन उसी में P.V. Narasimha Rao की सरकार ने कहा था कि दस परसेंट इकोनॉमिकली पिछड़ा जो वर्ग है उसको भी आरक्षण दिया जाए, वो इंदिरा साहनी में अपहोल्ड नहीं किया गया था।
हम्म।
ये कहा गया था कि देखिए हमारे देश में जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो संविधान है, उसके उसके मुताबिक जो हिस्टोरिकल पिछड़ापन है, मतलब जो एक स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स की वजह से लोग पीछे रह गए हैं, उसी को हम आधार बनाते हैं आरक्षण का।
हम्म।
ये नहीं कि जो भी गरीब है उसको आरक्षण दिया जाएगा। गरीबी उन्मूलन के लिए दूसरी हमारे पास स्कीम्स हैं, सहायता हैं।
हम्म।
जब मोदी की सरकार आई 2019 में, तो उन्होंने सोचा कि चलिए हम इसको बदल देते हैं, इसको पलट देते हैं। तो बिल्कुल इंदिरा साहनी की रूलिंग के विपरीत और जो तब तक आरक्षण का सिस्टम चल रहा था उसके विपरीत उन्होंने एक सिस्टम लाया, 103वां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाए, जिसमें जिसके आधार पे एक गवर्नमेंट ऑर्डर इशू हुआ और उस ऑर्डर में कहा गया कि 10 परसेंट सरकारी नौकरियों में और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में आपको इकोनॉमिक क्राइटेरिया के बेसिस पे रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो ये हमारा जो ये हमारा जो एक पॉलिसी आया सरकार की तरफ से, इसको चैलेंज किया गया कोर्ट में, लेकिन कोर्ट ने इसको स्टे नहीं किया। कोर्ट ने अब उसकी सुनवाई शुरू करी करी है। तीन चार दिन, तीन चार हियरिंग्स हो चुकी हैं और आज भी एक हियरिंग चल रही है और लगता है कि अब कुछ दिनों तक चलेगा।
हम्म।
हमें ये याद रखना चाहिए कि जब मंडल आयोग की इम्प्लीमेंटेशन हुई थी इंडिया में, उस समय बहुत आंदोलन चला था, फॉर भी अगेंस्ट भी, और जो बहुत वायलेंस हुआ था, लोगों बच्चों ने अपने ऊपर आग लगा दी थी, तरह तरह के किस्से हुए थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन कोर्ट ने उस समय ये नहीं सोचा, उनको ये नहीं लगा कि स्टे करना चाहिए मंडल को। आ, मतलब उन्होंने इस समय सोचा इस आंदोलन के चलते कि स्टे कर देना चाहिए था, तो मंडल आयोग एक्चुअली दो साल तक स्टे रहा, उसके बाद इम्प्लीमेंटेशन हुआ। लेकिन जब ये वाला 2019 वाला कानून आया तब स्टे नहीं किया गया, यानी कि बच्चों की भर्ती हो चुकी है इस EWS क्राइटेरिया में।
हम्म।
तो अब ये भी एक सवाल पैदा होगा कि उनका क्या होगा।
एक यहाँ पे थोड़ा सा मामला क्लियर कर दीजिए, EWS क्राइटेरिया में क्या केवल वही लोग हैं जो सवर्ण जातियों से हैं या कोई दूसरे भी शामिल हैं जो जिनको आरक्षण नहीं मिलता, वो भी?
ये कहा जाता, इसको आम तौर से लोग कहते हैं ये सवर्ण आरक्षण है, सवर्ण आरक्षण है।
हम्म। हम्म।
इसको ये सही, टेक्निकली ये सही नहीं है।
हम्म।
इसमें मुस्लिम, हिंदू, जैन, ईसाई सब शामिल हैं।
हम्म।
लेकिन पॉइंट ये है कि जिनको आरक्षण नहीं मिलता है कहीं और, उन्हें ये आरक्षण मिलता है। तो भाई ओबीसी को तो मिलता है, एससी एसटी को मिलता है, और आ, कुछ मुस्लिम समुदाय ओबीसी में शामिल हैं, वो एससी एसटी एससी में जाने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, और ईसाइयों का भी अब केस चल रहा है एससी में शामिल होने के लिए, तो बचा कौन?
हम्म। तो सुप्रीम कोर्ट में कुछ दिनों से सुनवाई चल रही है और आप उसमें नजर नजर भी बनाए रखी होंगी, तो क्या क्या आर्गुमेंट दिए जा रहे हैं, थोड़ा उसे बता दीजिए।
ओके अजय, बेसिकली ये बेसिक स्ट्रक्चर का आर्ग्यूमेंट जो दिया जा रहा है, प्रोफेसर मोहन गुरुस्वामी जो एक एक्सपर्ट रहे हैं कास्ट के विषयों पे, उन्होंने बहुत स्टडी किया है।
हम्म।
उन्होंने ये कहा है कि ये एक तरह का फ्रॉड है कॉन्स्टिट्यूशन पे, यानी कि जो अगर हम अपने आंकड़े देखें तो हम हम ये पाते हैं कि जो गरीब है वो ज़्यादातर कमज़ोर जाति जाति से भी आता है, राइट।
हम्म।
सो अब ये जो रिप्रेजेंटेशन का मामला है, यानी कि किस जिसकी जितनी भागीदारी उसकी, जिसकी जितनी हिस्सेदारी पॉपुलेशन में, वो मांगते हैं उतनी भागीदारी। अब देखिए, मंडल कमीशन की रिपोर्ट तैयार हुई, रिपोर्ट में आया कि 52% जनता इस देश की उस समय में ओबीसी में आती थी, बैकवर्ड क्लासेस में गिनी जाएगी।
हम्म।
इसके लिए जो EWS रिजर्वेशन है, इसके लिए तो कोई सर्वे नहीं हुआ। एक कास्ट और सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस हुआ, लेकिन उसको कभी रिलीज नहीं किया गया। और सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो ऑपोजिशन की हैं, जो मंडल के समय की पार्टीज हैं, उनकी ये डिमांड है कि भाई या तो आप सर्वे करिए या रिलीज करिए इस डेटा को। खास चीज ये है कि इंडिया में, हमारे देश में सरकार जो भी काम करती है, चाहे वो उसे छुपाना चाहे, जैसे आप मानिए गरीबी के आंकड़े, इस पर डिस्कशन ही चलता रहता है, कौन गरीब है नहीं है, ये डिस्कशन चलता रहता है।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जब प्लानिंग कमीशन था या नीति आयोग में डिस्कशन होता है या किसी सरकारी मिनिस्ट्री में डिस्कशन होता है कौन गरीब है नहीं है, ये डेटा रिलीज हो जाता है, हमारे सामने आ जाता है।
हम्म।
यही बेरोजगारी पे हुआ कि सरकार ने कोशिश करी हर तरह से कि वो डेटा ना आए सामने, लेकिन ड्राफ्ट ही रिपोर्ट आ जाती थी। हमने टू जी थ्री जी के मामले में देखा कि कैग की भी ड्राफ्ट रिपोर्ट आ गई, लेकिन क्या क्या वजह है कि सोशो इकोनॉमिक कास्ट जो डेटा है वो हमारे सामने आता ही नहीं और नया सर्वे करने को सरकार तैयार ही नहीं?
बिल्कुल।
तो क्या ये हमारा एक सिस्टम है, क्या ये एक स्ट्रक्चर है जिसकी वजह से क्या ब्यूरोक्रेसी नहीं चाहती, क्या पॉलिटिक्स नहीं चाहती, क्या नेता खुद नहीं चाहते कि हमें पता चले कि किसकी कितनी भागीदारी और कित, कितनी हिस्सेदारी है या नहीं है। um, लेकिन खास तौर पे हमें ये देखना चाहिए कि EWS रिजर्वेशन के संदर्भ में कांग्रेस के समय भी 2006 में एक रिपोर्ट तैयार कराई गई थी मेजर जनरल सिन्हा से, और उन्होंने कहा था कि तकरीबन पाँच परसेंट जनता इस देश की है जिसे हम इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन कह सकते हैं, लेकिन फिर भी सरकार ने दस परसेंट दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस तरह की चीजें जब होती हैं तो लोगों को लगता है कि शायद ये फेयर सिस्टम नहीं है, लोगों को कम से कम पता तो चले कि क्या सिस्टम है जिसके आधार पे ये चल रहा है।
हम्म।
दूसरा ये कि अगर सौ बच्चे हैं जो एक इंस्टीट्यूशन में एडमिशन के लिए अप्लाई करते हैं, सौ ओबीसी के, एस सी एस टी के, जो भी हम ओबीसी के मानते हैं कि सौ ओबीसी बच्चे अप्लाई करते हैं एडमिशन के लिए, उनमें से एक सौ दस क्वालिफाई कर जाते हैं, तो उनमें से दस जो बच्चे हैं वो जनरल कैटेगरी में माने जाएंगे, राइट।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब क्योंकि आपने वो दस परसेंट रिजर्व कर दिया है तो वो चालीस परसेंट में कम्पीट करेंगे।
हम्म।
उनके लिए आपने उन सभी जनरल कैटेगरी के बच्चों के लिए आपने एक प्रॉब्लम क्रिएट करी है जो ओबीसी सेक्शन से आते हैं, क्योंकि आपने ये दस परसेंट अलग कर दिया है।
हम्म।
कुछ लोग ये भी कहते हैं कि देखिए दस परसेंट सीटें बढ़ाई गई हैं, तो उसका आर्ग्यूमेंट ये है कि ठीक है तो पचास परसेंट सीटें बढ़ाई गई और वो सीटें एस सी एस टी और ओबीसी बच्चों को दी गई या उन कैंडिडेट्स को दी गई जो नौकरी की तलाश करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अभी तक हमें ये नहीं समझ में आया कि आधार क्या है। दूसरा ये कि जी
ये एक ये कैंडिडेट वाले सवाल पर थोड़ा आप स्पष्ट कर दीजिए। एक बार बार ये सवाल आता है कि हमारी जो पचास परसेंट तो आप दे देते हैं रिजर्व क्लास को, हाँ तकरीबन तकरीबन कुछ राज्यों में ज़्यादा भी है, और पचास परसेंट बचता है केवल जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं।
हम्म जी। जी।
तो आप कैसे कहेंगे कि सही से सही तरीके से हम कंपटीशन में भागीदारी दे रहे हैं?
देखिए, पचास परसेंट उनको दे दिया, पचास परसेंट हमारे पास रह गया, ये आर्ग्यूमेंट ही अपने आप में गलत है, ठीक है, क्योंकि हम हमने जैसे मैंने बताया मंडल आयोग को ही लगा, जो अनुमान उन्होंने लगाया बावन परसेंट ओबीसी की जनता थी, तो बावन परसेंट रिजर्वेशन होना चाहिए था।
हम्म। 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 ठीक।
इसके ऊपर पच्चीस या सत्ताईस परसेंट एस सी और एस टी रिजर्वेशन होना चाहिए था।
हम्म।
तो मतलब आधार पॉपुलेशन हो, ये तो एक जनता की डिमांड है ना।
हम्म।
वेर एज हम ये नहीं पाते हैं कि EWS कैटेगरी में रिजर्वेशन के लिए आ, कभी जनरल कैटेगरी के बच्चों ने आंदोलन तो नहीं चलाया।
हम्म। हम्म।
ये मंडल के आयोग की इम्प्लीमेंटेशन तो आंदोलन के थ्रू हुई। तो इसमें बेसिक पॉइंट ये नहीं है कि आप ऐसा करिए या वैसा करिए, पॉपुलेशन के आधार पे करिए, बट आप बेसिस तो बताइए कि आपने ये दस परसेंट कैसे कैसे दिया।
हम्म। कैसे दिया? हाँ, आरक्षण देने के लिए आठ लाख की लिमिट कैसे बनाएगी, थोड़ा इस पर बताइए।
ये सरकार की तरफ से दलीलें आती हैं कि जो ओबीसी सेक्शन में क्रीमी लेयर डिफाइन होता है वो करीब तकरीबन इतना होता है, बल्कि वहाँ डिमांड आती है कि इसको और बढ़ाया जाए ताकि ज़्यादा लोग ओबीसी कैटेगरी में आएँ। आठ लाख का जो ये लेवल है, इसका मतलब ये है कि जो भारत में कोई भी गरीब हो, किसी भी सेक्शन का, आप कास्ट छोड़ दीजिए, आप जाति रहने दीजिए, सभी एक तरह से एक्सक्लूड हो गए हैं। और ये जनरल कैटेगरी में जो सबसे ज़्यादा एलीट हैं उनके लिए एक रिजर्वेशन बन के रह गया है। बल्कि ये ज़मीन से आवाज़ें ऑलरेडी आ रही हैं सरकार की तरफ। ये शिकायतें जब हम ग्राउंड पे जाते हैं, इलेक्शन के समय जाते हैं, बाद में जाते हैं, तो ये लोग कहते हैं कि भैया आठ लाख की लिमिट तो बहुत ज़्यादा मतलब रिलैक्स्ड है, इसको थोड़ा कम करना चाहिए, ताकि, क्योंकि जब हमारे आंकड़े कहते हैं कि पच्चीस हज़ार कमाने वाले नाइन्टी परसेंट हैं, तो फिर आप कैसे आठ लाख आ, मतलब सत्तर अस्सी नब्बे हज़ार वालों को आप इतना ज़्यादा रिलैक्सेशन दे रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। भारत की बहुत बड़ी आबादी आ गई। हाँ।
तो इससे भी एक एक तरह से ये दर्शाता है ना कि सरकार किसकी मदद कर रही है। दूसरा ये है इसमें एक एस्पेक्ट कि रिजर्वेशन रिजर्वेशन इसलिए आया था कि हमारी जो मिडिल क्लास है इस देश की, उसमें एक्सपेंशन हो और उसमें एक डाइवर्सिटी आए।
हम्म। ठीक। हम्म।
वो तभी आएगी जब आप सरकारी नौकरियां देंगे। आप दिल्ली में डीडीए कॉलोनी में जाइए, जाइए, देखिए, सर्वे करिए, तो आप पाएंगे कि क्यों ऐसा है कि एक ही तरह के लोग, एक ही तबके के लोग, एक ही जाति के लोग वहाँ पे रहते हैं। काफ़ी मतलब एक डाइवर्सिटी की कमी रहती है। आप किसी, आप दूसरा एम था रिजर्वेशन का कि आप प्रोफेशन यानी कि काम आप क्या करते हैं और आपकी जाति को डीलिंक करना, इनका कनेक्शन तोड़ना कि जुलाहा हो तो एक जाति का, मोची हो, माली हो, धोबी हो, ये सब जाति के आधार पे चल रहा है।
हम्म।
यहाँ तक कि हम पाते हैं कि किसानी में भी इस एक तरह का ये है और प्रोफेशनल क्लासेस में भी एक तरह से ये चल रहा है। तो वो इनफॉर्मल जो रिजर्वेशन चल रहा है उस उस कनेक्शन को तोड़ना जाति के साथ, यानी कि हर किसी को एक मौका मिले प्रोफेशनल क्लास में ज्वाइन करने का, जिससे कि समाज, टोटल समाज प्रोग्रेस करे, ये रिजर्वेशन की एक भूमिका रही है।
अब बुनियादी सवालों पे बात कर लेते हैं। जातिगत को लेकर के, सामाजिक को लेकर के आरक्षण की बात की गई, लेकिन क्या परिवर्तन हुआ भारत की राजनीति में, सत्ता संघर्ष में, कि वो अब आर्थिक के पीछे चल पड़ी है?
हाँ, ये एक बहुत, ये एक कुछ लोगों ने कहा है कि लूट एट मिडनाइट है, रॉबरी एट मिडनाइट है EWS.
हम्म
कुछ लोगों ने कहा है कि ये एक तरह का काउंटर रेवोल्यूशन है।
हम्म
तो मतलब अलग-अलग लोगों की राय है, लेकिन एक बुनियादी सवाल ये भी है कि क्या सरकार ने बच्चों को और जो नौकरी ढूंढ रहे हैं उनको अपॉर्चुनिटी दी है?
हम्म
ये लड़ाई झगड़े इसीलिए तो हो रहे हैं क्योंकि लोग पाते हैं कि भाई हमारे को नौकरी मिलने के चांसेस कम हो रहे हैं। रिजर्वेशन के लिए लोग जो अप्लाई करते हैं रिजर्व कैटेगरी में 16 पॉइंट वो एक लाए थे कि जी आप क्वालिफाई कर जाते हैं, उसके बाद आपको कई तरह के एक you know qualification meet करने, जिस जिसको लोगों ने कहा कि भाई ये रिजर्वेशन को तोड़ने का एक तरीका है।
हम्म। हम्म।
रिजर्वेशन को लेके ओबीसी बच्चे, दलित बच्चे रोज़ प्रोटेस्ट करते रहते हैं कि ये इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है हमारे लिए। तो फिर उसके बाद आप कहते हैं कि हम EWS देंगे, ये तो उनकी पॉलिटिकल एक तरह से, क्योंकि बीजेपी का माना जाता है कि वो एक एक नई तरह की राजनीति करती है जिसमें वो सोशल इंजीनियरिंग कह दीजिए, कुछ भी कह दीजिए, वो चाहती हैं कि जो डोमिनेंट तबका है, जो मिस आउट कर चुका है कुछ अपॉर्चुनिटीज़ में, उनको हम खुश करेंगे रिजर्वेशन देके।
हम्म। हम्म।
लेकिन शायद ये भी उनका प्लॉय थोड़ा वर्क नहीं किया है क्योंकि उन्होंने ये कट ऑफ बहुत हाई रखा है, आठ परसेंट वाला।
हम्म।
और दूसरा ये भी है इसमें इशू कि आठ लाख वाला, जी।
आठ लाख वाला। हम्म। इस आरक्षण को लेकर के आर्थिक तौर पर जो कमजोर वर्गों को आरक्षण दिया गया है, ये किसी न किसी राजनीतिक संदर्भ को सोचकर तो दिया गया होगा। तो आपको क्या लगता है कि राजनीतिक गणित और राजनीतिक समीकरण पर इसका क्या असर पड़ेगा?
ये देखना कि बाद में क्या होगा ये तो मुश्किल होता है अजय, लेकिन अभी तक जो हुआ है उससे हम समझ सकते हैं कि मंडल कमीशन के बाद एक नई तरह की पॉलिटिक्स आई जो ब्राह्मणवाद के खिलाफ थी और जो उसी समय महिलाओं के हक की भी बात जनता हमारे देश में आमतौर पे महिलाएं भी और दूसरे भी बात करने लगे, बड़े-बड़े आंदोलन चले।
हाँ, हम्म।
तो एक सामाजिक परिवर्तन का दौर चला 1980s के बाद और मंडल ने उसको एक धक्का दिया आगे की तरफ। अब लोग कहते हैं कि जैसे EWSReservation ही नहीं पर आरक्षण के खिलाफ जो लोगों की धारणाएं बनाई जा रही हैं या उनको करेक्ट नहीं किया जा रहा है पॉलिटिक्स के थ्रू, मास मीडिया के थ्रू, सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री के थ्रू और अलग-अलग जो विभाग है उनके थ्रू, यूनिवर्सिटीज़ के थ्रू जो करेक्ट नहीं किया जा रहा है, लोगों को अपने बायसेस में रहने दिया जा रहा है। तो उससे हमें ये लगता है कि हाँ, एक dominant community, dominant caste, anti woman, anti reservation, anti minority एक पॉलिटिक्स चल रही है और उसमें शायद जो मौजूदा सरकार है उसको लगता है कि उनको इन चीज़ों से फ़ायदा होगा।
सुप्रीम कोर्ट जो फैसला देगी वो देगी, फिर भी आपसे एक अंतिम सवाल है, जब हम आर्थिक तौर पर आरक्षण की बात करते हैं तो लगता है जातिवाद खत्म हो गया।
<laughs>
क्या खत्म हो गया जातिवाद?
देखिए, जब तक लोगों का प्रोफेशनल लाइफ यानी कि जिस काम से वो अपना आ, काम चलाते हैं और उनकी जो आर्थिक स्थिति इकट्ठी रहेगी, मतलब लिंक्ड रहेगी, तब तक जातिवाद खत्म नहीं होगा। क्या हम सैनिटेशन वर्कर्स की कम्युनिटीज़ में पाते हैं कि नॉन दलित हैं? नहीं। क्या जैसे मैंने दूसरे एग्जांपल्स आपको दिए, प्रोफेशनल क्लासेस में हम ज़्यादातर एक डोमिनेंट और रिच, जो ट्रेडिशनली रिच रहे हैं कंपेयर टू अदर इंडियंस, उस तरह की कम्युनिटीज़ को पाते हैं। और यही नहीं, हम एस सी एस टी तबके के खिलाफ बहुत बढ़ते हुए क्राइम रेट को देखते हैं। हम एक मेरिट मेरिटोक्रेसी की बातें करते हैं जब हम OBC SC ST reservation की चर्चा करते हैं, लेकिन जब हम 10% EWS reservation देते हैं तो हम मेरिट की बात नहीं करते हैं। आ, हम जब तक रिप्रेजेंटेशन की जो डेटा जो हमारे पास अवेलेबल है उसको देखते हैं तो हम ये नहीं पाते कि उसमें महिलाओं को इक्वल स्टेटस मिला है, उसमें ओबीसी एससी एसटी को इक्वल स्टेटस कहीं नहीं मिला है, बल्कि जो उनकी रिजर्व्ड पोजीशंस हैं वो भी नहीं भरी जाती हैं। ये पूरे देश में एक प्रॉब्लम है। तो तब तक हम कैसे कह सकते हैं कि, और दूसरा ये कि कॉन्स्टिट्यूशन जब हमारा फ्रेम हो रहा था उसी समय डिस्कशन हुआ था कि ठीक है हम रिजर्वेशन नहीं करते, लेकिन आप फिर लैंड रिफॉर्म कर दीजिए ताकि सबको ज़मीन का अधिकार मिल जाए।
हम्म। हम्म।
तो ये सारा एक प्रोसेस है जो हमको कंप्लीट एक ना एक दिन करना ही पड़ेगा एज अ कंट्री, क्योंकि उसके बिना प्रोग्रेस मुश्किल है।
बिल्कुल। हम्म।
इसीलिए लोग कहते हैं कि ये EWS reservation हमें पीछे ले जा रहा है आगे जाने के बजाय।
तो प्रज्ञा ने एक बहुत जरूरी बात कही कि जो आरक्षण है वह सोशल जस्टिस का टूल है, पॉवर्टी एलिवेशन स्कीम नहीं है। तो शुक्रिया। अगर आपको हमारी बातें ठीक लगती हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे फेसबुक और ट्विटर अकाउंट को लाइक कर सकते हैं, हमारे वेबसाइट पर जाकर हमारी खबरों को पढ़ सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।